Hello and welcome to our YouTube channel JK ExamTrip. My dear friends, uh, in this video I am gonna show you uh, how to create student academic bank of credits ID. So let's begin. तो सबसे पहले आपने क्या करना है, अपने फ़ोन या लैपटॉप पे कोई ब्राउज़र ओपन कर लेना है, whether it is Chrome, Mozilla Firefox, Internet Explorer और any other web browser. Web browser open करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली सर्च बार में टाइप करना है abc.gov.in, इंटर कर देना है। इंटर करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे अब आपने क्या करना है, जो फर्स्ट वाला लिंक होगा इस पे आपने क्लिक कर देना है। तो जो ही आप इस फर्स्ट वाले लिंक पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने Academic Bank of Credits का जो पोर्टल है वो ओपन हो जाएगा। इसका इंटरफेस कुछ इस तरीके का है। तो यहाँ पे अब आपको राइट साइड में एक बटन मिलेगा, ये एक ऑप्शन मिलेगा जिस पे लिखा है जी माई अकाउंट। तो सिंपली आपने क्या करना है, माई अकाउंट पे क्लिक कर देना है। तो उसके बाद आपके सामने ये दो ऑप्शन शो होंगे, एक है student का और दूसरा यूनिवर्सिटी का। तो आपने सिंपली क्या करना है, जो student वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है। जो ही आप student वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको बोल रहा है कि आप जो साइन इन कीजिए वाया डिजी लॉकर। तो अगर आपने डिजी लॉकर का अकाउंट क्रिएट किया है तो फिर आप जो है अपना मोबाइल नंबर, पिन वगैरह इंटर करके या यूज़र नेम के थ्रू आप जो है लॉगिन कर सकते हैं। तो अगर आपने registration नहीं की है, डिजी लॉकर की registration आपकी नहीं हुई है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे आप, आपको अपनी registration करनी है। तो registration करने के लिए यहाँ पे आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा जिस पे लिखा है जी साइन अप फॉर मेरी पहचान। तो सिंपली आपने क्या करना है, इस वाले लिंक पर क्लिक कर देना है। तो उसके बाद जो है आपके सामने साइन इन वाला पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको ऊपर शो हो रहा होगा साइन अप फॉर डिजी लॉकर। तो सिंपली सबसे पहले आपने यहाँ पे क्या करना है, जो फर्स्ट वाला ऑप्शन होगा यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर करना है। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। तो जो ही आप जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो जो भी आपने यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर इंटर किया होगा उस पर आपको ओटीपी आ जाएगा। तो सिंपली वो आपने ओटीपी इंटर करके उसको वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे अपना फुल नेम इंटर कर देना है। देन उसके बाद यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ अपनी जो है वो इंटर कर देनी है।
उसके बाद नीचे यहाँ पे आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। देन उसके बाद यहाँ पे जो भी आप यूज़र नेम क्रिएट करना चाहते हैं लॉगिन के लिए वो आप अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पे क्रिएट कर लीजिए। देन उसके बाद जो भी आप पिन क्रिएट करना चाहते हैं लॉगिन के लिए वो आप क्रिएट कर लीजिए यहाँ पे। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे क्या करना है, इसी पिन को जो ऊपर आप इंटर करेंगे उसी को नीचे आपने कंफर्म करना है और उसके बाद यहाँ पे ये जो आपको बॉक्स शो हो रहा है इस पर आपने टिक लगाना है और उसके बाद सिंपली आपने क्या करना है, वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। तो जब आप फ़ोन नंबर एंटर करके वेरी जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे जो भी आपका ओटीपी आया होगा वो आपने एंटर करना है और उसके बाद वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करना है। देन जो है आपने यहाँ पे अपना नाम एंटर करना है, डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है, जेंडर सेलेक्ट करना है, यूज़र नेम क्रिएट करना है, पिन एंटर करना है, उसी पिन को कंफर्म करना है और आई कंसेंट वाले ये जो आपको ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे आपको टिक लगाना है और उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक करना है। तो जो ही आप वेरीफाई पे क्लिक करेंगे उसके बाद जो है आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिलेगा thank you for signing signing up for DigiLocker मेरी पहचान सर्विसेज वगैरह वगैरह। तो ये आप जो है रीड कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप अपना आधार नंबर जो है वेरीफाई करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको नीचे आधार नंबर का ऑप्शन मिलेगा, आपने यहाँ पे सिंपली क्या करना है, अपना आधार नंबर इंटर करना है और उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो अगर आप अभी इसको स्किप करना चाहें तो वो भी आप जो है यहाँ से स्किप कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप जो है क्या करेंगे, अपना डिजी लॉकर के लिए अकाउंट क्रिएट करेंगे। तो अकाउंट क्रिएट करने के बाद अब आपको क्या करना है, साइन इन वाले पेज पे वापस आना है। तो यहाँ पे अब आप जो है अपने मोबाइल नंबर और पिन एंटर करके साइन इन कर सकते हैं और उसके बाद जो है आप अपने यूज़र नेम और पासवर्ड के थ्रू भी जो है साइन इन कर सकते हैं और साइन इन करने के और भी ऑप्शन हैं। तो जब आप यहाँ पे अदर्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा आधार, पैन, ड्राइविंग लाइसेंस, तो इसके थ्रू भी आप जो है साइन इन कर सकते हैं। तो चलिए हम जो है यूज़र नेम और पिन के थ्रू जो है लॉगिन करते हैं। जो भी हमने यूज़र नेम क्रिएट किया था तो सिंपली आपने क्या करना है, यूज़र नेम वाला ऑप्शन जो है वो सिलेक्ट करना है। अब हमने यहाँ पे क्या करना है जी, अपना यूज़र नेम एंटर करना है, पिन एंटर करना है और उसके बाद आई कॉन्सेंट पे यहाँ पे टिक लगा देना है और उसके बाद साइन इन पे क्लिक कर देना है।
तो जो ही आप अपने क्रेडेंशियल्स इंटर करके साइन इन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है जी, ओ टी पी इंटर करना है। तो जो भी आपने मोबाइल नंबर आप registration के टाइम पे आपने इंटर किया होगा उस पर ओ टी पी आ जाएगा। तो वो ओ टी पी आपने यहाँ पे इंटर करके सिंपली क्या करना है, साइन इन पर क्लिक कर देना है। तो जो ही आप ओ टी पी इंटर करके साइन इन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे आपको अपना ABC ID जो है वो मिल जाएगी। तो इसको आपने क्या करना है, सिंपली स्क्रीनशॉट या नोट डाउन कर लेना है। तो डियर फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको बस यही इन्फॉर्मेशन देनी थी। So if you have any query regarding this, you can ask me in comment section. So that's the end of video. Thanks for watching. As always, God bless you all.